नमस्कार आपका स्वागत है अंदिश्यक निउस की इस खास रिपोर्ट में खास समाचार में बड़ी अपडेट आ रही है अंदिश्यकों को डिसंबर महां का मांदे जारी कर दिया गया है पर अभी तक भुकता नहीं हो पाया यानिकि उनके खाउंट में अभी तक ये मांद पहुंच पायेगा दो मांदे जितना मिला उससे ज़्यादा अंदिश्यक कर्जदार हो गए हैं इतनी देरी से मिला हुआ मांदे कहीं न कहीं ये एक शोषण की परकाश्टा को व्यक्त करता है इतना कम मांदे वह वी दो तीन तीन महीने बाद प्राप्त होता है इसके लेकिन कोई भी सुनवाई नहीं हो पाती है। यह अपनी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं मांदे जारी होने का वादेश्य मांदे सक्षक्षा इवराज परज़ुन अंदे शक्राइल अधिकारी, अंश्कालिक अंदेशक मांदे मां दिसंबर 23 की धनरासी प्रेशन के संबंद में सिर्फ दिसंबर मां का मांदे प्रेशित किया गया है आपकी स्क्रीन पर है 29.12.24 को ये प्रेशित किया गया है और एकाउंट तक पहुंचते पहुंचते लगवक दो से चार दिन लग जाएंगे। इस बीच अंदेशकों ने कैसे अपना गुजारा गया होगा कैसे अपना खर्ज किया होगा कैसे अपने परिवार का भरन पोसंट किया होगा ये वही बहतर तरीके से जान सकते हैं कई अंदेशकों के लगातार फोन आए मैसेज भी आए कमेंट आए कि कर्जदार हो गये हैं वो इस बीच कर्ज लेकर उन्होंने अपने घर क्या जो खर्चा है वो चलाया है ये एक बड़ी समस्या क्यों ऐसा हो रहा है इसका अभी भी कोई सलूशन नहीं हो पाया है अंदुशक इसके लिए शासन प्रशासन में लगातार अपनी इस समस्या को बताते रहते हैं लेकिन क प्यादेव उनका लेट मांदे आता है साथियो आज 30 जनवरी है और आज मांदे 17,000 को लेकर मानिये सुप्रीम कोर्ट में अंदुशकों की डेट लगी हुई है हम इश्वर से पातना करते हैं आपको सफलता मेरे और मानिये सुप्रीम कोर्ट पर विश्वास की नया अवश मिलेगा यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे मानिये सुप्रीम कोर्ट में पैरवी के लिए अंदुशक दिली पहुच चुके हैं उन्हों दिली का रुख कर दिया है और आज उनकी सुनवाई होगी संभवता पूरे दिन उपस्तित रहकर हो केस को सुनेंगे और जानेंगे और इंतजार करेंगे अपनी उस विचय गोश्णा का जिसका वर्सों से इंतजार है आज के अब तक की समाचानों बसनाई मिलते हैं जल्द मानि सुप्रीम कोर्ट की उस अपडेट को लेगा जिसका रहता है आपको इंतजार तो चैनल पर अगर नए है जल्व को सब्सक्रा झाल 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 झाल